नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल नई सुभा में हार्दिक स्वागत है आज हम आपको बताएंगे चावल के आटे से आप कैसे अपनी त्वचा को बहुत ही जादा गोरा और सुन्दर बना सकते हैं इस आसान घ्रेली नुस्के से आपकी त्वचा हमेशा चमकती रहती है और चेहरे का रंग भी निखरने लगता है इसके साथ ही अगर आपके चेहरे पर मुहासे होते थे तो वह भी नहीं होते हैं उम्र के साथ त्वचा की तमक और निकार कहीं खो जाता है और काफी लोग उम्र से पहले ही बुड़े नजर आने लगते हैं उनके चेहरे पर उम्र से पहले ही जुरिया आने लगते हैं जिससे उनकी उम्र का पता ही नहीं लगता है और वह काफी बड़े भी लगने लगते इसके साथ ही चहरे पर मुहासे होना आज कल के बढ़ते प्रोदूशन की वज़े से चहरे को बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है ऐसे में महंगे ब्यूटी प्रोडट्स का आप इस्तेमाल करने लगते हैं जो आपके चहरे को और ज़्यादा बिकार देते हैं ये महेंगे तो होते ही हैं और इसके साथ ही इसमें काफी सारे केमिकल होने की वज़े से ये आपके चेहरे को बहुत ज़्यादा नुकसान भी पहुचा देते हैं तो इसके लिए आपको प्राकर्तिक घरेली नुस्कों का प्रयोग करना चाहिए जो आपके चेहरे को और ज्यादा निखार देता है और इससे कोई नुकसान भी नहीं होता है क्योंकि यह बिलकुर प्राकर्तिक होते हैं और इसका कोई सैड इफेक्ट नहीं होता है जो आप अ खिला हुआ रहता है इसके लिए आपको चावल का आटा तयार करना है चावल का आटा आप असानी से तयार कर सकते हैं चावल को पीस कर और जब भी आप इस फेस पैक को इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके चहरे पर मुहासे भी नहीं निकलते हैं और जो आपके चहरे पर पह दो चमच, शहद, ये चार चीज़े आपको ये फेस पैक बनाने के लिए चाहिए और ये आपको किस प्रकार बनाना है सबसे पहले आपको एक बरतन में दूद लेकर उसको गरम कर लेना है बिल्कुल थोड़ा सा गरम करना है उसको और उसके बाद आपको उसमें कुलाब जल और शहद मिला लेना है और उसके बाद आपको आटा थोड़ा थोड़ा करकर मिलाना है चावल का आटा थोड़ा थोड़ा करकर मिलाएं बिल्कुल अच्छी तरह पूरे आठे को उस मिश्रन में मिक्स कर लेना है और उसके बाद आपको ये face pack अपने चहरे और गर्दन पर लगा कर रखना है और जब यह सूख जाए तो आप इसे गुनगुने पाने से धो सकते हैं ऐसा करने से आपको तुरंत ही असर महसूस होने लगेगा और आप खुद ही अपने चहरे को काफी खिला हुआ और फ्रेश महसूस करेंगे face pack से आपकी तवचा काफी गोरी होने लगेगी अगर आपकी skin oily नहीं है तो आप इस face pack में मलाई का इस्तेमाल भी कर सकते हैं लेकिन अगर आपकी skin oily है तो मलाई का इस्तेमाल ना करें मलाई आप तीन चमच मिला सकते हैं इस face pack के इस्तेमाल से आपका चहरा एक ही दिन में चमकने लगेगा तो दोस्तों जरूर लाब उठाएं इस असान घरेली नुसके का अगर आप इसमें कुछ पूचना चाहते हैं हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना बूलें और सब्सक्राइब बटन के पास पेल बटन दबाना ना भूलें जिससे आपको मारे सभी जानकारियां मिलती रहें क्योंकि हम आपके लिए लाते हैं बहुत ही शानदार और मैंटतकून घरेलून उसके जिने अपनाखर आप अ अपने मित्रों के साथ भी शेयर करना ना बूलें जिससे आपके सभी मित्र भी जानकारी प्राप्ट करके अपने जीवन में फायदा उठा सकें धन्यवाद दोस्तों